हमारे साथ जूरे रहने के लिए ग्यान ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए क्या आपको भी अपने फ्रेंड का या किसी का भी वाटसेप का स्टेटस सो नहीं हो रहा है क्या आप जानना चाहते हैं कि WhatsApp का status नंबर सेब होने के बाद भी शो क्यों नहीं हो रहा है तो फिर ये वीडियो देखते रहिए हेलो, नमस्ते, मिरा नाम है सनोज, तो चले इसे देखने के लिए चलते हम अपने फोन पे तो यहाँ पे अब हम अपने WhatsApp पे हैं और यहाँ पे हमें आज देखना है कि कई बर क्या होता है कि हमें जो है WhatsApp का status अपने friend का या जिसका भी हमने नंबर सेब किया होता है उसका status कोई भी activity यहाँ पे हमें दिखाई नहीं देता है तो इसके क्या कारण हो सकते हैं क्या main कारण जो होते हैं वो क्या होते हैं जो हमें यहाँ पे status जो है वो दिखाई नहीं देता है वो हम देखने वाले हैं तो ये तो कई कारण के वज़े से होता है, सबसे पहला और सबसे मेन जो कारण होता है, वो ये है कि आपका जो friend होगा, जिसका आप status देखना चाहते हैं, जिसका आप number save किया हुआ है आपने, वो आपका phone number अपने mobile में save नहीं किया होगा, क्योंकि अगर सामने वाला जिसका आप status देखना चाहते हैं, वो अगर आपका phone number save नहीं किया हुआ है, तो उनका status आपको नहीं दिखाई देगा, जिससे आप जाते हैं, WhatsApp की setting में, यहाँ पर मैं setting पर जाता हूँ, setting पर जाने के बाद यहाँ पर हम account पर जाते हैं, और यहाँ पर privacy पर जाते हैं, और यहाँ पर आप देख सकते हैं status, यहाँ पर आप देख सकते हैं status में WhatsApp जो है, कि आपका number वो save कर ले, यह सबसे main region है, 90% लोगों का जो problem है, वो यही होता है, अब आते हैं second जो problem है, second क्या हो सकता है, कि आपका जो number है, वो block कर दिया गया होगा, अब कई बार क्या होता है, लोग number को block कर देते हैं, तो इस case में भी आपको WhatsApp का status है, वो दिखाई नहीं देगा, उनका WhatsApp का profile picture भी नहीं दिखाई देगा, और WhatsApp का status भी कोई भी activity नहीं होगा, आप message भी send करेंगे, तो send नहीं होगा, तो यह तो दूसरा तरीका है, तिसरा क्या ह हो सकता है, जैसे हम setting पे जाते हैं, तो setting में setting पे click करते हैं, account पे जाते हैं, then privacy, अब यहाँ पे कई बार क्या होता है, कि status में जाके, यहाँ पे my contact जो है, वो यहाँ पे second या third number जो है, my contact expect and only share with को tick कर दिया होता है, जिसके कारण आपको WhatsApp का status नहीं दिखाई देता है, लेकिन अक्सर यह setting जो है, बहुत ही कम लोग इसमें आते हैं और इसो बदलते हैं, क्योंकि यह by default my contact ही रहता है, तो यहाँ पे बहुत ही कम chance है कि यह setting का problem होगा, सबसे main कारण जो होता है, वो number save नहीं होने के कारण ही आपको WhatsApp का status दिखाई नहीं देता है, तो यह कारण है, जिसके वज़े से आपको WhatsApp का status अपने friend का या किसी का भी नहीं दिखाई देता है, WhatsApp से related मैंने बहुत सारे और वी वीडियो बनाया हुए है, आप हमारे description चेक कर सकते हैं, आप हमारे channel पे जा सकते हैं, और भी बहुत सारे WhatsApp से related वीडियो देख सकते हैं, इस वीडियो में बस इतना ही तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज इस वीडियो को WhatsApp के शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे channel को subscribe करना मत भूलिए, और हर बार की तरह इस बार भी इस वीडियो को देखने के ये आपका बहुत बहुत धन्यवाद